आप सभी को हैपी बलेंटाइंडे लेकिन क्या आप जानते हैं कि बलेंटाइंडे की शुरुवात कहां से हुई थी सबसे पहले बलेंटाइंडे कब मनाया जाने लगा था इसके पीसे की कहानी क्या है जिस अब हमाँ आपको इस वीडियो एक अंदर बताएंगी औरियो ओफ जकोवस डी ब्रोजिन नाम की एक पुस्तक के मताविक रॉम के एक पादरी थे जिनका नाम था संत बलेटाइन वे दुनिया में प्यार को बढ़ावा देने में मानेता रखते थे उनके लिए प्रेम ही जीवन था इसलिए इसी शेयर के एक राजा क्लोडियस को उनके ज्यादत अच्छी नहीं लगती थी राजा को लगता था कि प्रेम विवाह से पुर्शों की वुद्धी और शक्ति दोनों ही खातम हो जाती है इसी बज़ा से वह राजा में जो सैनिक और अधिकारी हुआ करते थे उनको शादी नहीं करने का होकम देता था वलकि संत बलेटाइन ने राजा क्लोडियस के इस आदेश का बिरोध किया और रॉम के लोगों को प्यार और विवाह के लिए प्रिरित किया इतना ही नहीं उन्होंने कई अधिकारियों और सैनिकों की शादी भी करवाई इस बाद से राजा बढ़का और उसने संत बलेटाइन को 14 फरबरी 299 में फांसी पर चड़ा दिया इसे हर साल इसी दिन प्यार के दिन के तोर पर मनाया जाने लगा संत बलेटाइन ने अपनी मौत के समय जेलर की नेतरी हिन बेटी जेकोबस को अपनी आँखें दान की सैट ने जेकोबस को एक पत्तर भी लिखा जिसमें आखिर में लिखा हुआ था तुम्हारा वेलेटाइन जहरी प्यार के लिए बिल्दान होने वाली एक वेलेटाइन की कहानी है उस दिन संत वेलेटाइन तो फंसी पर चड़ गया लेकिन प्यार करने बाले के दिलों में आज भी दड़क रहा है संत वले टाइन कीत रहें प्यार को बड़ावा देने बाले हमारे चैनल को लाइक वे सबस्क्राइब जुरूर करें आपको जहाँ जान करी कैसी लगी कमेट बॉक्स में कमेट करके जुरूर बताईएगा और जद यभी तक आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब ने किया दो सबस्क्राइब कर लीजेगा धन्याबाद